अमीन बहाली में देरी को लेकर अमीन बहाली में आवेदन देने वाले छात्रों ने मंगलवार के दिन राजस्व एवं भूमि सुधार मंत्री रामनारायण मंडल के banka स्थित आवास का घेराव करते हुए अमीन के 550 पद की मेधा सूची शीघ्र जारी करने की मांग की। मौके पर छात्र धीरज शाह, पंकज कुमार, कंचन कुमार, विकास कुमार, सुनील कुमार, सानू कुमार आदि ने बताया कि राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग बिहार सरकार के द्वारा 2019 में सर्वे कार्य हेतु अड़सठ सौ पचहत्तर पदों पर बहाली करने का निर्णय लिया गया था, जिसमें सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी पद के लिए 275 पद, कानूनगो के लिए 550 पद, विशेष सर्वेक्षण अमीन के लिए उनचास सौ पचास पद, लिपिक के लिए 550 पद का परिणाम प्रकाशित करते हुए सभी पदों पर बहाली कर ली गई, लेकिन अमीन के लिए 550 पद लंबित है, जबकि विभाग के द्वारा पूर्व में दो बार आवेदकों के काउंसलिंग एवं प्रमाण पत्रों की जांच के बाद दावा आपत्ति भी ले चुका है। मामले को लेकर भूमि एवं राजस्व मंत्री रामनारायण मंडल ने आक्रोशित छात्रों को आश्वासन देते हुए कहा कि हम पटना जाने वाले हैं, वहां पहुंचते ही विभाग के प्रधान सचिव, विशेष सचिव और निदेशक से बात करते हुए अमीन के निलंबित 550 पद की मेधा सूची शीघ्र जारी करने का कार्य करेंगे।
का मांग लेकर के पहुंचे थे। इसमें से पांच विभाग की बहाली सर्वे विभाग के द्वारा निकाला गया था। इसमें से चार की बहाली हो चुकी है, उनका ज्वाइनिंग भी हो चुका है। सिर्फ अमीन पाँच सौ पचास का ज्वाइनिंग बचा हुआ था। हम लोग का जो दो बार काउंसलिंग हुआ, उसके बाद हम लोग का आपत्ति निकाला गया। आपत्ति भी लगभग दो तीन महीना हो गया। हम लोग लगभग छः महीना से विभाग का दौड़ धूप लगा रहे हैं। विभाग का कहना है कि आप लोग का दो दिन चार दिन में निकाल दिया जाएगा रिजल्ट, लेकिन जब हम लोग राधेश्याम सर के पास जाते हैं तो जय सिंह के पास भेजा जाता है, और जय सिंह के पास जाते हैं तो राधेश्याम सर के पास भेजा जाता है। तो दोनों से हम लोग जब थक गए तो हम लोग निर्णय लिए कि अब हम राजस्व मंत्री के पास जा कर के उनसे मुलाकात करें। राजस्व मंत्री ने आश्वासन दिया कि हम लोग जाकर के आज के दिन ही राधेश्याम सर और जय सिंह विवेक सिंह से मुलाकात करेंगे और आप लोग का रिजल्ट प्रकाशित करने का उनसे गुजारिश करेंगे और उनसे कहेंगे कि इन लोगों का रिजल्ट जल्द से जल्द प्रकाशित किया जाए।
Bounsi पुलिस ने वाहन तलाशी के क्रम में दो अंतर्राज्यीय चोर को चोरी के सामान के साथ गिरफ्तार किया है। जानकारी के अनुसार यह गिरफ्तारी रविवार को की गई है। प्रशिक्षु दरोगा मनीष कुमार दल बल के साथ गश्ती पर निकले थे। इसी बीच थानाध्यक्ष के निर्देश पर शराब की सूचना मिलने के बाद वाहनों की तलाशी आरंभ कर दी गई। तलाशी अभियान Bounsi हसडिया मुख्य मार्ग के गंगटी मोड़ के पास की जा रही थी। इसी बीच काले रंग की पल्सर मोटरसाइकिल पर दो युवक तेजी से Bounsi की ओर आ रहे थे, जिसे रोककर तलाशी लेने पर बगैर कागजात के एक लैपटॉप और एक डेस्कटॉप बरामद किया गया। पुलिस दोनों को गिरफ्तार कर थाने ले आई। कड़ाई से पूछताछ के क्रम में Bounsi थाना क्षेत्र के मरसा गांव निवासी सुनील पासवान और उमा पासवान ने बताया कि देवघर के वैद्यनाथ भारत गैस एजेंसी से यह चोरी की गई है। थानाध्यक्ष राजेश कुमार यादव ने इसकी सूचना गैस एजेंसी संचालक को दी, जिसके बाद सोमवार को देवघर से आए banka बाबू टोला गांव निवासी संचालक संजीव कुमार सिन्हा ने सामान की पहचान कर इसकी पुष्टि कर दी। इस मामले में पुलिस ने प्राथमिकी दर्ज करते हुए दोनों को सोमवार को जेल भेज दिया।
मालूम हो कि गिरफ्तार दोनों आरोपी झारखंड के देवघर सहित अन्य जगहों में चोरी की घटनाओं को अंजाम दे रहे थे। झारखंड क्षेत्र में चोरी किए गए सामानों को बिहार सहित अन्य जगहों में बेचने का काम किया करते थे। गैस एजेंसी में भी 22 अगस्त की रात को चोरों के द्वारा घटना को अंजाम दिया गया था। एजेंसी के संचालकों ने बताया कि नगर थाना क्षेत्र देवघर में शनिवार की रात ऑफिस के छत के एस्बेस्टस को तोड़कर अंदर प्रवेश किया गया और दो लैपटॉप, एक डेस्कटॉप, एक गैस चूल्हा, रेगुलेटर, गले में रखे पंद्रह सौ रुपये सहित अन्य सामानों की चोरी कर ली गई थी। banka जिला के amarpur थाना परिसर में रविवार के दिन थानाध्यक्ष कुमार सन्नी की अध्यक्षता में शांति समिति की बैठक का आयोजन किया गया। बैठक में मुख्य रूप से banka SDPO Dinesh Chandra Srivastava, Banka SDM Manoj Kumar Chaudhary, circle inspector Vakil Prasad Yadav एवं सीओ सुनील कुमार शाह उपस्थित हुए। बैठक में दौना, संग्रामपुर, गरीबपुर, चिड़ैया, डिमड़ा, सुल्तानपुर, हसनपुर, डुमरामा, amarpur आदि ग्रामीण क्षेत्रों से आए लोगों को संबोधित करते हुए एसडीपीओ ने शांतिपूर्वक पर्व मनाने की अपील की। मौके पर इन्होंने कहा कि मुहर्रम पर्व में जुलूस एवं तजिया निकालने पर पूरी तरह से प्रतिबंध लगाया गया है। घर पर रहकर शांतिपूर्वक माहौल में पर्व मनाए उन्माद फैलाने वालों पर पुलिस की पैनी नजर है। वहीं banka एसडीएम ने उपस्थित लोगों से अफवाहों पर ध्यान नहीं देने की अपील करते हुए कहा कि उन्माद फैलाने वालों की सूचना अविलंब थाने में दे ताकि समय पर कार्रवाई हो सके। मौके पर एसडीपीओ ने थाने में पदस्थापित चौकीदारों को संबोधित करते हुए कहा कि विधानसभा चुनाव के मद्देनजर सभी चौकीदार अपने अपने कार्य क्षेत्र में पूरे मुस्तैदी के साथ सजग होकर असामाजिक तत्वों के लोगों को चिन्हित करते हुए उसकी सूची थानाध्यक्ष को उपलब्ध करावें ताकि समय पर वैसे लोगों पर कार्रवाई की जा सके। कार्य में कोताही बरतने वाले कर्मियों को किसी भी हाल में बख्शा नहीं जाएगा। बैठक में मोहम्मद हसनैन, पूर्व प्रमुख बाल मुकुंद मंडल, रईस अकरम, मोहम्मद बबलू समेत सैकड़ों की संख्या में ग्रामीण उपस्थित थे। banka जिला के भागलपुर हसडिया मुख्य मार्ग पर Rajoun प्रखंड के बनगांव के समीप अनियंत्रित कार और बाइक में आमने सामने की टक्कर हो गई। हादसे में बाइक पर सवार एक महिला और एक युवक बुरी तरह से घायल हो गए। प्राप्त सूचना के अनुसार Rajoun प्रखंड अंतर्गत सुहानी निवासी करीब 28 वर्षीय मुकेश कुमार और सुबखा निवासी पंचानन यादव की पत्नी करीब 45 वर्षीय अंजू देवी महिला का दामाद मुकेश कुमार उक्त महिला को पुनसिया की ओर से लेकर आ रहा था, जो महिला को ससुराल पहुंचाने जा रहा था। इसी क्रम में भागलपुर की ओर से तेज रफ्तार से आ रही कार ने बनगांव के समीप सामने से बाइक सवार को जोरदार टक्कर मार दी, जिससे बाइक पर सवार एक महिला और पुरुष दोनों बुरी तरह से जख्मी होकर सड़क पर गिर पड़े। मौके पर कार का चालक कार को घटनास्थल पर छोड़कर फरार हो गया। इसके बाद स्थानीय लोगों की मदद से दोनों घायलों को Rajoun स्वास्थ्य केंद्र लाया गया, जहां डॉक्टर ललन सिंह ने उपचार करने के बाद महिला की नाजुक स्थिति देखते हुए आनन फानन में भागलपुर के मायागंज रेफर कर दिया, जिसके साथ उक्त घायल युवक को भी रेफर कर दिया गया। घटना की जानकारी मिलते ही Rajoun पुलिस दल बल के साथ घटनास्थल पहुंचकर कार को कब्जे में ले लिया। जख्मी महिला सिर और नाक में ज्यादा चोट लगने के कारण लहूलुहान हो गई थी। banka जिला के amarpur में आए दिन झपटमार गिरोह में हो रही बेतहाशा वृद्धि में जहां एक और पुलिस प्रशासन परेशान है, तो वहीं दूसरी तरफ पैसे निकासी करने वाले आम उपभोक्ताओं में दहशत साफ देखी जा रही है। झपटमार गिरोह आए दिन किसी न किसी को अपना निशाना बनाते जा रहे हैं। ताजा घटना मंगलवार की संध्या घटित हुई। जानकारी के अनुसार क्षेत्र के भीकनपुर सुधा डेयरी संचालक पवन कुमार शर्मा आवश्यक कार्य के लिए शहर में स्थित स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से करीब चार बजे बावन हजार रुपये की निकासी कर पैसे को एक थैले में रखकर अपने गांव भीकनपुर जा रहे थे। तभी चतुर्वेदी आश्रम के समीप पवई की ओर से काली पल्सर पर सवार दो युवकों ने बाइक में टंगी रुपयों से भरा थैला झपट कर amarpur की ओर फरार हो गया। पीड़ित पवन ने काफी शोर मचाया, लेकिन तब तक झपटमार इनकी आंखों से ओझल हो गया था। पीड़ित ने थाने में आवेदन देकर रुपये की बरामदगी की गुहार लगाई। मौके पर पीड़ित ने बताया कि थैले में रुपया एवं चेकबुक था। बताते चले अधिकतर छिनतई झपटमार गिरोह के सदस्य स्टेट बैंक से निकासी करने वाले उपभोक्ताओं के साथ कर रहे हैं। इसके पूर्व भी झपटमार गिरोह एक माह के अंदर लगभग आधे दर्जन लोगों को अपना निशाना बना चुके हैं। मामले को लेकर थानाध्यक्ष कुमार सन्नी ने बताया कि झपटमार गिरोह के सदस्यों की धरपकड़ के लिए शहर की चप्पे चप्पे की निगरानी की जा रही है। बहुत जल्द मामले का उद्भेदन करते हुए गिरोह के सदस्यों को सलाखों के पीछे कर दिया जाएगा। इन्होंने आम लोगों से अपील करते हुए कहा कि आप लोग सावधानी बरतते हुए पैसों की निकासी करें, किसी पर शक होने पर अविलंब पुलिस को सूचना दें। जागरूकता से ही बड़े से बड़े अपराधों पर नियंत्रण किया जा सकता है। आगामी विधानसभा चुनाव के मद्देनजर जिलाधिकारी के निर्देशानुसार amarpur प्रखंड के शस्त्रधारियों का शस्त्रों का सत्यापन कार्य amarpur थाना परिसर में मंगलवार से विधिवत शुरू की गई। मंगलवार के दिन सीओ सुनील कुमार शाह एवं थानाध्यक्ष कुमार सन्नी के नेतृत्व में क्षेत्र के तारडी, बैदाडी समेत पांच क्षेत्रों से आए पांच शस्त्रधारियों के शस्त्रों का सत्यापन किया गया। थानाध्यक्ष ने बताया कि शस्त्रधारियों का गोली, लाइसेंस एवं अन्य चीजों की जांच की जा रही है। उन्होंने क्षेत्र के सभी शस्त्रधारियों से अविलंब शस्त्रों की सत्यापन करने की अपील की। इस अवसर पर प्रशिक्षु अवर निरीक्षक छोटू कुमार, मुंशी राजेश कुमार समेत शस्त्रों का सत्यापन कराने आए आम लोग उपस्थित थे। banka जिला के amarpur थाना क्षेत्र के गुरगम्मा भरको मार्ग पर यात्री शेड में एक वृद्धा का शव मिलने से इलाके में सनसनी फैल गई। वृद्धा की उम्र करीब सत्तर वर्ष है। मौके पर मौजूद ग्रामीणों ने बताया कि वृद्धा मानसिक रूप से विक्षिप्त थी, भरको गांव में फुटपाथ पर रहती थी एवं भीख मांगकर गुजर बसर करती थी। एक दिन पूर्व वृद्धा को भरको गांव की ओर देखा गया था। ग्रामीणों ने आशंका व्यक्त की कि रात्रि में ही भरको गांव के कुछ लोगों के द्वारा वृद्धा को यात्री शेड में छोड़ दिया गया था। सुबह जब कुछ युवक सुबह की सैर करने आए तो वृद्धा को अचेत अवस्था में देखा। ग्रामीणों ने तत्काल इसकी सूचना amarpur थाने में दी। सूचना मिलते ही थानाध्यक्ष कुमार सन्नी, अवर निरीक्षक रामाश्रय प्रसाद, प्रशिक्षु छोटू कुमार पुलिस बलों के साथ घटनास्थल पर पहुंचकर सबको अपने कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए banka भेज दिया। समाचार लिखे जाने तक सबकी शिनाख्त नहीं हो पाई। वहीं मौके पर भरगो पंचायत के सरपंच राकेश शाह ने मानवता का परिचय देते हुए सबको नया साड़ी दिया एवं सबको पोस्टमार्टम में ले जाने में मदद की। banka के Fullidumer में रविवार को दुर्गा मंदिर परिसर में प्रदेश वार्ड सचिव संघ के बैनर तले प्रखंड वार्ड सचिव संघ की बैठक प्रखंड अध्यक्ष रंजन कुमार की अध्यक्षता में संपन्न हुई, जिसका संचालन जिला वार्ड सचिव संघ के संयोजक राजेश कुमार गुप्ता ने किया। बैठक में वार्ड सचिवों ने सरकार से उनके साथ सौतेला व्यवहार बंद करने एवं उनकी मांगों पर गंभीरता पूर्वक निर्णय लेने की बात कही। समय पर बैठक में उपस्थित नहीं हो पाने की स्थिति में रास्ते से प्रदेश महासचिव राजनंदन एवं प्रदेश संयोजक वाल्मीकि ने उपस्थित सदस्यों को संबोधित करते हुए अपनी लड़ाई खुद लड़ने के लिए तैयार होने के लिए आह्वान किया। बैठक को संघ के जिलाध्यक्ष संजय कुमार यादव ने भी संबोधित किया। इससे पूर्व जिला सचिव खुशबू रानी, Sambhuganj प्रखंड के मिर्जापुर पंचायत अध्यक्ष अंकेश कुमार, खेसर के मनोज शर्मा, राता के रोशन कुमार सिंह, Chandan कुमार समेत अन्य ने पंचायत संगठन को मजबूत करने की आवश्यकता पर बल दिया। प्रखंड सचिव सुनीता कुमारी ने कहा, जब हम जागेंगे तो लक्ष्य तक अवश्य पहुंचेंगे। बैठक में देवेंद्र यादव, धनंजय कुमार, उमेश कुमार भारती, कालीचरण, रूपा कुमारी, रविशंकर कुमार, प्रदीप यादव, विकास कुमार, रोहित कुमार, गोपाल मांझी, अंजू कुमारी, लालजी कुमार, विपिन कुमार शाह समेत दर्जनों उपस्थित थे। banka जिला के amarpur प्रखंड में सोमवार को क्षेत्र के आधे दर्जन से अधिक नव उत्क्रमित उच्च विद्यालय का बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने रिमोट के जरिए विधिवत उद्घाटन किया। इस अवसर पर नव उत्क्रमित उच्च विद्यालय महोता एवं नव उत्क्रमित उच्च विद्यालय में एक कार्यक्रम का आयोजन किया गया। बताते चलिए, बिहार के अधिकांश मध्य विद्यालय को उच्च विद्यालय में उत्क्रमित कर विद्यालय में नवम कक्षा का शुभारंभ किया गया है। भीकनपुर पंचायत के मध्य विद्यालय महोता को उच्च विद्यालय में उत्क्रमित किए जाने पर विद्यालय परिसर में एक कार्यक्रम आयोजित किया गया। कार्यक्रम में मुख्य रूप से भीकनपुर पैक्स अध्यक्ष नारायण शर्मा सलील, मुखिया मृत्युंजय शर्मा, पूर्व मुखिया सह भाजपा नेता मृत्युंजय शर्मा, समाज सेवी शंभू शर्मा सहित अन्य शिक्षाविद भी मौजूद हुए। बताते चले कि महोता गांव में उच्च विद्यालय की स्वीकृति दिलाने के लिए महोता गांव के समाज सेवी मृत्युंजय शर्मा एवं शंभू शर्मा ने दिन रात एक किया था, जिसका फल पंचायत के लोगों को देखने को मिला। पंचायत में उच्च विद्यालय स्थापित हो जाने के बाद अब सभी वर्गों के छात्र एवं छात्राएं आसानी से उच्च शिक्षा प्राप्त कर सकेंगे। वहीं कुल्हड़िया, टारडी, इंद्रसेन, मखदुम्मा, कठेल एवं जनकपुर विद्यालय में नवमीं कक्षा का विधिवत संचालन किया गया। इस अवसर पर सुनील शर्मा, मंटू शर्मा, बिट्टू शर्मा, कन्हैया शर्मा, लक्ष्मण पासवान, महोता विद्यालय के प्राचार्य जयराम ठाकुर, शिक्षक शेखर सुमन, अनिता सिन्हा, रेणु देवी, सुनील शर्मा, जयशंकर शर्मा, पुकल चौधरी समेत दर्जनों की संख्या में ग्रामीण मौजूद थे।
banka जिला के Sambhuganj थाना क्षेत्र के घोषपुर गांव स्थित मंगिया बांध में नहाने के क्रम में डूबने से चार बच्चियों की मौत हो गई। मृत बच्चियों की पहचान बारह वर्षीय नेहा कुमारी, चौदह वर्षीय ताप्ती कुमारी, बारह वर्षीय नीलू कुमारी एवं दस वर्षीय सविता कुमारी के रूप में हुई है। मिली जानकारी के अनुसार लोक आस्था के महापर्व कर्मा धर्मा के अवसर पर सभी बच्ची अपने अन्य साथियों के साथ बांध पर स्नान करने गई थी। गहरे पानी में जाने की वजह से चार बच्चियों की मौत हो गई। ग्रामीणों के अथक प्रयास के बाद सबको पानी से बाहर निकाला गया। घटना के बाद ग्रामीणों के साथ साथ परिजनों में कोहराम मच गया।